Hello guys, Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम Economic Survey 2023-24 से संबंधित 70 प्लस MCQs कवर करने वाले हैं। तो आप अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। और इस Economic Survey की पीडीएफ आपको हमारी Current Affairs Funda app पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो ये MCQs की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं इस सीरीज़ को। यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda app को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या करंट अफेयर्स पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। और अब तो हम आपको इसमें कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड करा रहे हैं। तो एक बार अगर आपने हमारे करंट अफेयर्स पढ़ लिए, उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट किया, तो यकीन मानिए आपका करंट अफेयर्स सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम्स में। तो लिंक आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप हम, हमारा ये कोर्स बाय कर सकते हैं। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who tabled the Economic Survey 2023-24 in Parliament on July 22nd? 22 जुलाई को संसद में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 किसने पेश किया? सही आंसर ऑप्शन डी है Nirmala Sitharaman. How many chapters is the Economic Survey 2023-24 divided into? आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 को कितने अध्याय में विभाजित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 13। कौन सा मंत्रालय हर साल भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रकाशित करता है? Which ministry publishes the Economic Survey of India every year? सही आंसर ऑप्शन ए है Ministry of Finance. When is the Economic Survey of India usually published? Bharat का आर्थिक सर्वेक्षण आमतौर पर कब प्रकाशित होता है? सही आंसर ऑप्शन ए है a day before the union budget. Who creates the Economic Survey report? आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट कौन बनाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है department of economic affairs. Who provides guidance for the creation of the Economic Survey report? आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट के निर्माण के लिए मार्गदर्शन कौन प्रदान करता है? सही आंसर ऑप्शन डी है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर, जो कि फिलहाल वी अनंत नागेश्वरम है। When was the first economic survey made in India? Bharat में पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब किया गया था? सही आंसर ऑप्शन, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, सही आंसर ऑप्शन बी है, इसको आप बी कर लेंगे, बी।
Until which year was the economic survey presented along with the union budget? किस वर्ष तक आर्थिक सर्वेक्षण केंद्रीय बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता था? सही आंसर ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौंसठ। What does the economic survey primarily review? आर्थिक सर्वेक्षण मुख्य रूप से किसकी समीक्षा करता है? सही आंसर ऑप्शन डी है Indian economy's performance in the last twelve months. What additional insights does the economic survey provide apart from reviewing the past year's economic performance? पिछले वर्ष के आर्थिक प्रदर्शन की समीक्षा के अलावा आर्थिक सर्वेक्षण क्या अतिरिक्त अंतर्दृष्टि प्रदान करता है? सही आंसर ऑप्शन डी है predictions about the current year's economic performance. What is the projected GDP growth rate for India in fiscal 25? वित्त वर्ष 2025 में भारत की अनुमानित जीडीपी वृद्धि दर क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है 6.5 to 7 percent, option B. What was the GDP growth rate for India in 2023-24? 2023-24 में भारत की जीडीपी विकास दर क्या थी? सही आंसर ऑप्शन डी है 8.2 percent. What was the growth rate of gross value added in fiscal 24 at 2011-12 prices? 2011-12 की कीमतों पर वित्त वर्ष 2024 में सकल मूल्य वर्धित यानी कि जीवीए की वृद्धि दर क्या थी? सही आंसर ऑप्शन बी है 7.2 percent. What was the retail inflation rate in fiscal 24? Fiscal 24 में खुदरा मुद्रास्फीति दर थी 5.4 परसेंट और फिस्कल ईयर 23 में कितनी थी? 6.7 percent. What is the RBI projected inflation rate for fiscal 25? Fiscal 25 के लिए आरबीआई की अनुमानित मुद्रास्फीति दर कितनी है? सही आंसर ऑप्शन बी है 4.5 percent. The RBI projects inflation to fall to what percentage in fiscal 26? RBI का अनुमान है कि फिस्कल 26 में मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत तक गिर जाएगी? सही आंसर ऑप्शन ए है 4.1 परसेंट। सही आंसर ऑप्शन बी है 4.1 percent. According to the IMF, what is the forecasted inflation rate for India in 2024? IMF के अनुसार 2024 में भारत के अनुमानित मुद्रास्फीति दर है 4.6 percent, option C. What is the IMF inflation forecast for India in 2025? 2025 में भारत के लिए आईएमएफ का मुद्रास्फीति पूर्वानुमान क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है 4.2 percent. Food inflation in fiscal 24 was, fiscal 24 में खाद्य मुद्रास्फीति कितनी थी? सही आंसर ऑप्शन सी है 7.5 percent. What was the current account deficit as a percentage of GDP in fiscal 24? Fiscal 24 में सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में चालू खाता घाटा कितना था? सही आंसर ऑप्शन ए है 0.7 percent. Which of the following statements is true about the Indian economy post pandemic? महामारी के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सही आंसर ऑप्शन सी है the real GDP in fiscal 24 was 20% higher than its level in fiscal 20.
What percentage of tax collected in fiscal year 24 came from direct taxes? Fiscal 24 में एकत्रित कर का कितना प्रतिशत प्रत्यक्ष करों से आया? सही आंसर ऑप्शन सी है 55%। How many people did government provide free food grain? सरकार ने कितने लोगों को मुफ्त अनाज उपलब्ध कराया है? सही आंसर ऑप्शन डी है 81.4 crore. What was the amount of credit disbursal by scheduled commercial banks at the end of March 2024? मार्च 2024 के अंत में अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों द्वारा ऋण वितरण की राशि क्या थी? सही आंसर ऑप्शन सी है एक सौ चौंसठ दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए। By what percentage did the credit disbursal by scheduled commercial banks grow by the end of March 2024? मार्च 2024 के अंत तक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक द्वारा ऋण वितरण में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? सही आंसर ऑप्शन सी है 20.2%। What was the policy rate policy repo rate maintained by RBI's Monetary Policy Committee in fiscal 24? Fiscal 24 में आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति द्वारा नीति रेपो दर कितनी रखी गई? सही आंसर ऑप्शन बी है 6.5%। Growth in broad money M3 as of 22 March 2024 was 22 मार्च 2024 तक ब्रॉड मनी में वृद्धि 11.2% ईयर ऑन ईयर रही है। What was the growth rate of industrial credit in fiscal 24? Fiscal 24 में औद्योगिक, औद्योगिक ऋण की वृद्धि दर रही है 8.5%। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारी ऐप पर। The primary capital markets facilitated capital formation of how much during fiscal 24? वित्त वर्ष 2024 के दौरान प्राथमिक पूंजी बाजारों ने कितनी पूंजी निर्माण की सुविधा प्रदान की? सही आंसर ऑप्शन डी है 10.9 lakh crore rupees. As of the latest data, India's market capitalization to GDP ratio is ranked. Bharat का बाजार पूंजीकरण और सकल घरेलू उत्पाद का अनुपात फिफ्थ लार्जेस्ट है पूरे वर्ल्ड में। India's micro finance sector is ranked second globally right after which country? Bharat का माइक्रो फाइनेंस क्षेत्र विश्व स्तर पर चाइना के बाद दूसरे स्थान पर है, तो सही आंसर क्या है? Option B. In fiscal 24, how many states and union territories recorded inflation below 6%? Fiscal 24 में 29 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में मुद्रास्फीति 6% से नीचे दर्ज की गई, तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। India's rank in the World Bank's Logistic Performance Index improved from 44th in 2018 to which rank in 2023? विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक 2018 में 44वें से बढ़कर 2023 में 38वीं हो गई। सही आंसर ऑप्शन बी है।
India's current account deficit narrowed by what percentage in fiscal 24? 2024 में भारत का चालू चालू खाता घाटा 0.7 प्रतिशत कम हुआ है। सही आंसर ऑप्शन सी है। What was India share in global goods exports in fiscal 24? Fiscal 24 में वैश्विक सामान निर्यात में भारत की हिस्सेदारी 1.8 प्रतिशत थी। सही आंसर ऑप्शन सी है। India services exports were valued at 341.1 billion US dollar in fiscal 24. What was the percentage growth from the previous year? वित्त वर्ष 2024 में भारत के सेवा निर्यात का मूल्य एक तीन सौ इकतालीस दशमलव एक बिलियन अमेरिकी डॉलर था। पिछले वर्ष की तुलना में प्रतिशत वृद्धि रही है चार दशमलव नौ प्रतिशत। सही आंसर ऑप्शन सी है। What is India is the top remittance recipient globally with remittances reaching how much in 2023? Bharat वैश्विक स्तर पर शीर्ष प्रेषण प्राप्त करता है। 2023 में प्रेषण इसका 120 बिलियन यूएस डॉलर पहुंच गया। सही आंसर ऑप्शन सी है। India's external debt to GDP ratio stands at what percentage at the end of March 2024? मार्च 2024 के अंत में भारत का विदेशी ऋण जीडीपी अनुपात 18.7% पहुंच गया। As of 31st May 2024, what is the share of non-fossil sources in India's installed electricity generation capacity? 31 मई 2024 तक भारत की स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता में गैर जीवाश्म स्रोतों की हिस्सेदारी पैंतालीस दशमलव चार प्रतिशत है। सही answer option C. By how much has India reduced the emission intensity of its GDP from 2005 levels as of 2019? Bharat ने 2005 के स्तर से 2019 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 33% कम कर दिया है। सही आंसर ऑप्शन बी है। What was the compound annual growth rate of India's GDP between 2005 and 2019? 2005 से 2019 के बीच भारत की जीडीपी की चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि दर लगभग 7% थी। सही आंसर ऑप्शन सी है। India's rank in the international shipments category in the World Bank Logistic Performance Index improved to which position in 2023? विश्व बैंक लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक में अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट श्रेणी में भारत की रैंक 2023 में सुधरकर 22वीं हो गई। सही आंसर ऑप्शन बी है। By fiscal 24, the average pace of national highways construction in India increased to approximately how many kilometers per day? Fiscal 24 तक भारत में राष्ट्रीय राजमार्ग निर्माण की औसत गति बढ़कर लगभग 34 किलोमीटर प्रतिदिन हो गई। The Indian e-commerce industry is expected to cross 350 billion US dollar by which year? भारतीय ई कॉमर्स उद्योग 2030 तक 350 बिलियन अमेरिकी डॉलर को पार करने की उम्मीद है। India share in globally delivered services exports increase to what percentage in 2023? विश्व स्तर पर वितरित सेवाओं के निर्यात में भारत की हिस्सेदारी 2023 में 6% तक बढ़ गई। The services sector's contribution to overall gross value added in India has reached approximately what percentage? Bharat में समग्र सकल मूल्य वर्धित में सेवा क्षेत्र का योगदान लगभग 55% तक पहुंच गया। सही आंसर ऑप्शन सी है। India is ranked as the world's second largest clothing manufacturer. What is its rank in the global pharmaceutical market by volume? Bharat को दुनिया के दूसरे सबसे बड़े कपड़ा निर्माता के रूप में स्थान दिया गया है। मात्रा के हिसाब से वैश्विक फार्मास्यूटिकल बाजार में इसकी रैंक क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, थर्ड। ठीक है, थर्ड है ये B. What was the average annual growth rate of the agriculture and allied sector at constant prices over the last 5 years? पिछले 5 वर्षों में स्थिर कीमतों पर कृषि और संबद्ध क्षेत्र की औसत वार्षिक वृद्धि दर 4.18% रही। As of 31 January 2024, what is the total credit disbursed to the agriculture sector? 31 जनवरी 2023 तक कृषि क्षेत्र को वितरित कुल ऋण 22.84 लाख करोड़ रुपए था। सही answer option C. How many Kisan credit cards were issued by banks as of January 31, 2024? 31 जनवरी 2024 तक बैंकों द्वारा 7.5 करोड़ किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए गए। Under the per drop more crop scheme, how many hectares has have been covered under micro irrigation from 2015-16 to 2023-24? प्रति बूंद अधिक फसल योजना के तहत 2015-16 से 2023-24 तक 90 लाख हेक्टेयर को सूक्ष्म सिंचाई के तहत कवर किया गया। सही answer option C. The estimated pay off for every rupee invested in agriculture research is, कृषि अनुसंधान में निवेश किए गए प्रत्येक रुपए का अनुमानित भुगतान है 13.85 रुपये। What was the unemployment rate in India for the year 2022-23? वर्ष 2022-23 के लिए भारत में बेरोजगारी दर 3.2% रही। सही answer option B. According to the periodic labour force survey, what percentage of the workforce is employed in agriculture? आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण के अनुसार कार्यबल का 35% कृषि में कार्यरत है। सही आंसर ऑप्शन 45%, सही आंसर ऑप्शन सी है। According to the PLFS, what percentage of the workforce is employed in manufacturing? PLS के अनुसार विनिर्माण क्षेत्र में 11.4% कार्यबल कार्यरत है। सही answer option C.
What percentage of the workforce is employed in services according to the PLFS? PLFS के अनुसार कार्यबल का अट्ठाईस दशमलव नौ प्रतिशत सेवाओं में कार्यरत है। According to the PLFS, what percentage of the workforce is employed in construction? PLFS के अनुसार कार्यबल का तेरह प्रतिशत निर्माण में कार्यरत है। The youth unemployment rate age 15 to 29 years has declined from 17.8% in 2017-18 to what percentage in 2020-23? युवा बेरोजगारी दर आयु 15 से उनतीस वर्ष 2017-18 में 17.8 प्रतिशत से घटकर 2022-23 में 10 प्रतिशत हो गई। By which year is the gig work gig workforce expected to expand to three point two point three five crore? So दो हज़ार उनतीस तीस तक गिग कार्यबल का विस्तार दो दशमलव तीन पाँच करोड़ तक होने की उम्मीद है। Between fiscal year 18 and fiscal 24, what was the compound annual growth rate of nominal GDP? Fiscal 18 और फिस्कल ईयर 24 के बीच नॉमिनल जीडीपी की चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि नौ दशमलव पाँच प्रतिशत रही। The Gini coefficient for the rural sector of India declined from 0.283 to what value? Bharat के ग्रामीण क्षेत्र के लिए गिनी गुणांक जीरो दशमलव दो आठ तीन से घटकर जीरो दशमलव दो छः छः पर आ गया। गिनी कोफिशिएंट इनइक्वालिटी के लिए होता है। The Gini coefficient for the urban sector of India declined from 0.363 to what value? Bharat के शहरी क्षेत्र के लिए गिनी गुणांक जीरो दशमलव तीन छः तीन से घटकर जीरो दशमलव तीन एक चार तक आ गया। How many mental disorders are covered under the Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana health insurance? Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana स्वास्थ्य बीमा के अंतर्गत 22 मानसिक विकार शामिल हैं। ये सब Economic Survey में बताया गया है। How many patents were granted in India in fiscal 24? Fiscal 24 में भारत में एक लाख पेटेंट दिए गए हैं। सही answer option D. Under Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, how many houses were constructed for the poor in the last nine years as of 10 July 2024? Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin के तहत 10 जुलाई 2024 तक पिछले 9 वर्षों में गरीबों के लिए दो दशमलव छः तीन करोड़ घर बनाए गए। By what year does the Indian economy need to generate an average of nearly 78.5 lakh jobs annually in the non-farm sector? So 2030 तक भारतीय अर्थव्यवस्था को गैर कृषि क्षेत्र में सालाना औसतन लगभग अठहत्तर दशमलव पाँच लाख नौकरियां पैदा करने की आवश्यकता है। Which factor is responsible for 54% of the disease burden in India? Bharat में चौवन प्रतिशत रोग के लिए अनहेल्थी डाइट्स जो है जिम्मेदार है। सही answer option C.
By what percentage did the tourism industry witness a year on year increase in foreign tourist arrivals in 2023? 2023 में पर्यटन उद्योग में विदेशी पर्यटकों के आगमन में साल दर साल तिरालीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। तो बयानवे लाख फॉरेन टूरिस्ट भारत में आए 2023 में। What was the total enrolment in higher education in fiscal twenty two fiscal twenty two में उच्च शिक्षा में चार दशमलव तीन तीन करोड़ नामांकन हुए और दो दशमलव जीरो सात करोड़ फीमेल स्टूडेंट थी जो इनरोल हुई हायर एजुकेशन में। According to the Economic Survey 2023-24, what percentage of India's fast growing population is under the age of 35? आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार भारत की तेजी से बढ़ती जनसंख्या का पैंसठ प्रतिशत पैंतीस वर्ष से कम आयु का है। What percentage of India's youth is considered unemployable according to the Economic Survey 2023-24? आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार भारत में रोजगार योग्य युवाओं का जो प्रतिशत है वो इक्यावन दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। सही आंसर ऑप्शन सी है। तो ये सभी MCQs हो गए। बाकी आप यहाँ पर ये चार्ट देख लीजिए। फूड ग्रेन प्रोडक्शन यहाँ पर दिखाया गया है 2023-24 में कितना रहा, 328.9 मिलियन टन, ठीक है, मिलियन टन। और फिस्कल डिफिसिट देखिए 2023-24 में 5.6 percentage of GDP. Capital expenditure 2023-24 में 3.2 परसेंट ऑफ जीडीपी। और अगर हम फॉरेक्स रिजर्व देखें 2023-24 में तो 646.4 बिलियन यूएस डॉलर, ठीक है। तो यह आप याद रखिएगा। तो इसकी पीडीएफ आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर मिल जाएगी। बाकी आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.